आज हम बात करेंगे कि ये आइसोलेशन स्पीकर स्टैंड्स या आइसोलेशन पैड्स जो हम स्पीकर के नीचे रखते हैं वो कितने इंपॉर्टेंट हैं और इंपॉर्टेंट हैं भी या नहीं। नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आप देखते हैं home studio में मैं यूज़ करता हूं मेरे आइसो अकूस्टिक्स के आइसोलेशन स्टैंड्स, जो कि ये हैं। काफ़ी साल हो गया मुझे इसे यूज़ करते हुए और मैं आपको पहले ही बता दूं कि मैं स्पॉन्सर्ड नहीं हूं, बहुत साल हो गया मुझे इसे यूज़ करते हुए और क्या इंपॉर्टेंस है वो भी हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। इस तरह के स्टैंड्स होते हैं जिनकी जो लेंथ है वो कम या ज़्यादा हो सकती है, उसके ऊपर स्पीकर्स आ जाते हैं और इसका प्राइस आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा है। जब उस वक्त दस हज़ार के अराउंड था, आज चौदह पंद्रह हज़ार की रेंज में ये आता है। उसके अलावा आप देखेंगे कि इस तरह के आइसोलेशन पैड्स भी हम यूज़ करते हैं कि इस तरह का उसके अंदर एंगल होता है, सो that आप ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर अगर आप चाहते हैं तो उस तरह का एंगल भी अपने स्पीकर का बना सकते हैं, और अगर एकदम सीधा आपको चाहिए तो भी आप रख सकते हैं, जो कि मैंने अकूस्टिक वाले रूम अकूस्टिक्स वाली मास्टर क्लास में भी डिस्कस किया था। तो या तो इस तरह के हम स्टैंड्स यूज़ करते हैं या फिर इस तरह की हम आइसोलेशन पैड यूज़ करते हैं। ये कितने इंपॉर्टेंट है, ये सस्ते होते हैं, आप इसे यूज़ कर सकते हैं, ये महंगे हैं। और अगर आप देख रहे हैं कि 10 से पंद्रह हज़ार का स्टैंड, इसको मैं ऐड करके अपने पाँच इंच की जगह आठ इंच के स्पीकर भी ले सकता था, लेकिन आखिर ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए, मैं आपको सबसे पहले बता दूं इनका काम क्या होता है। मैं इसका एक छोटा सा ऊपर वाला टुकड़ा ले लेता हूं। इसके ऊपर जब हम स्पीकर रखते हैं तो स्पीकर डी कपल हो जाता है। डीकपलिंग बोलते हैं इस प्रोसेस को कि जो मेरा स्टैंड है या टेबल है या जो भी जिसके ऊपर मैंने स्टैंड पे स्पीकर रखे थे, वो स्पीकर अब हवा में आ गए हैं, बीच में ये चीज़ आ गई है जो आप देख सकते हैं थोड़ी सी इस तरह से सॉफ्ट है, राइट। उस डीकपलिंग से क्या हुआ कि जितनी भी रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसीज थी, जितनी भी रेजोनेंस ऐड हो सकती थी मेरे टेबल के थ्रू, या जितनी भी वाइब्रेशन थी स्पीकर की, स्पेशली लो एंड में, बेस में, तो वो जो मेरे टेबल या स्टैंड से वाइब्रेट होते हुए ज़मीन और ज़मीन के ऊपर ही कुर्सी है, कुर्सी के साथ ही मैं जुड़ा हुआ हूँ, तो मेरे तक एक्स्ट्रा कुछ जो लो मड आ रही थी, जो मैं मिक्स के दौरान या प्रोडक्शन के दौरान मुझे नहीं मालूम कि वो टेबल या उससे एक्स्ट्रा आ रही है या डायरेक्ट स्पीकर से आ रही है, तो मुझे मिक्स के दौरान ऑब्वियसली उस रंबल को या मड को रोल ऑफ करने में थोड़ा सा मुश्किल होगी। ये इसकी पहली मेन चीज़ है। और मैं आपको बता दूं कि कुछ साल पहले मैं भी टेबल के ऊपर डायरेक्ट स्पीकर रख दिया करता था। यहाँ पर मेरे पास एक और चीज़ थी, ये जो मेरे स्पीकर्स आए पाँच इंच के, इसके साथ भी मुझे ये चीज़ मिली थी। अगर आप देखें इसमें छोटे-छोटे ये ऐसे निकालो, उसके नीचे चिपका दो, सो that इतनी सी डीकपलिंग तो स्पीकर्स के साथ ही ये कुछ स्टिकर्स टाइप रबर टाइप आई थी। तो डीकपलिंग हल्की सी हो आपके पास, अगर उतना बजट नहीं है तो साथ में फ्री ये भी आ जाता है कभी कभी स्पीकर में। आपने देखा भी होगा स्पीकर के नीचे भी वो लगा होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब आ, कुछ साल पहले जब मैंने पहली बार स्टैंड्स के ऊपर सेम स्पीकर रखे, I was blown away. मैं झूठ नहीं बोल रहा, सच में मतलब माइंड ब्लोइंग था। मुझे ऐसा लगा कि मेरे स्पीकर की साउंड ही एकदम चेंज हो गई है, खासकर मेरे लो एंड, मेरी बेस बहुत टाइट हो गई है। पहले एक एक्स्ट्रा वाइब्रेशंस या एक्स्ट्रा रेजोनेंस कह लीजिए वो आया करती थी, एक्स्ट्रा एनर्जी जो है वो फील होती थी। और जैसे ही मैंने स्टैंड के ऊपर ये रखा, हम इसे भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपका बजट कम हो। आप मेरे जो मेन स्टूडियो देखेंगे तो मेरे ए सेवन सेवन एक्स जो एडम के हैं, काफ़ी एक्सपेंसिव स्पीकर्स हैं, उनके नीचे मैं इस तरह की आइसोलेशन पैड्स ही, फोम ही यूज़ करता हूँ। तो आ, मैं वहाँ भी यही चाहता था कि मैं आइसोलेशन स्टैंड यूज़ करूँ, पर वो डबल वाला और ज़्यादा एक्सपेंसिव था, तो मैंने कहा ये वाला ठीक है कंपैरेटिवली, काम तो ये भी कर रहा है। लेकिन जिस दिन मैंने स्टैंड्स के ऊपर रखा था या आप फोम के ऊपर रखेंगे, आप खुद same song, same volume, same environment, same वक्त सुनेंगे, ऑन एंड ऑफ करके इसके ऊपर रख के सुनिए और हटा के सुनिए, आपको ह्यूज डिफरेंस सुनाई देगा, ह्यूज डिफरेंस। अब ये डिफरेंस क्यों चाहिए? 90% आज की डेट में हम होम म्यूज़िक प्रोड्यूसर्स हैं। हम घर पे ही थोड़ा सा सेटअप लगाया, एक ठीक सा स्पीकर लगाया। अब जो स्पीकर के बिल्कुल मैं सेंटर में तो बैठता नहीं, स्वीट स्पॉट पे तो हूँ नहीं, कभी मैं थोड़ा लेफ्ट हो गया चाय पीते हुए काम कर रहा हूँ, कभी मैं थोड़ा राइट हो गया। और आपने देखा भी होगा जब हम लेफ्ट राइट करते हैं तो इधर वाला मुझे थोड़ा ज़्यादा सुनने लग गया है क्योंकि उधर से दूर है, और जब मैं इधर हो गया हूँ तो वो वाला स्पीकर मुझे ज़्यादा सुनने लग जाता है क्योंकि उधर से जो ऑडियो सिग्नल है उसे ट्रैवल होने में ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो ये जो डिले है, इस डिले से क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे। मान लीजिए, चलिए मैं सबसे पहले यहाँ जाता हूँ और एक अगेन ये FL studio का लेक्चर नहीं है, ये एक एडवांस्ड मिक्सिंग मास्टरिंग या प्रोडक्शन का आप लेक्चर कह सकते हैं। यहाँ पर मैं FL studio की बिल्कुल बात नहीं कर रहा हूँ, प्लीज़ आप इसे सीरम या किसी भी और VST से एक नॉइज़ बना सकते हैं। मैं यहाँ से एक नॉइज़ शेप ले लेता हूँ, ठीक है, ये मेरे पास आई, इसे कंसोलिडेट कर लेते हैं। ठीक है, एक वाइट नॉइज़ है, बहुत सिंपल। मैं यहाँ गया और मास्टर में मैं एक इनसाइट प्रो ले लेता हूँ, ओजोन का है, सॉरी आइसोटोप का है, आपको मालूम है मैंने अभी लिया था। थोड़ा सा इसे मैं बड़ा कर देता हूँ, लाउडनेस नहीं चाहिए, लेवल्स नहीं चाहिए, मैं सिर्फ इसकी सिग्नल्स चेक करना चाहूँगा।
फिलहाल इनसाइट प्रो के ऊपर मैं तब आऊँगा जब मैं Comb Filtering की बात करूँगा। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखा दूँ, फेज़ वो गया, इसे मैं एक बार डिटैच कर लूँ। <clears throat> आपने शायद मेरा फेज़ वाला लेक्चर देखा होगा, उसके अंदर क्या था, इसे मैं फुल जूम कर दूं, और ज़्यादा जूम अगर नहीं हो सकता तो मैं यहाँ से जाता हूँ ऑप्शंस में, ऑप्शंस में जाता हूँ प्रोजेक्ट जर्नल सेटिंग्स, और 96 की जगह मैं इसकी पी पी क्यू 960, 10 गुना ज़्यादा मैं इसे जूम कर पाऊँगा। आप देख सकते हैं मैं थोड़ी बहुत ये वेव पढ़ पा रहा हूँ, राइट। तो हमने in phase out of phase पढ़ा था कि जब क्रेस्ट पे क्रेस्ट आ जाती है या ट्रफ पे ट्रफ आ जाता है, लेकिन जब एकदम ऑपोजिट हो जाता है 180 डिग्री, वो आउट ऑफ फेज हो जाता है तो साउंड एकदम बंद हो जाती है। आप मेरा रिवर्स पोलैरिटी या फेज दोनों वाले लेक्चर जाके चेक कर सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ किया, बिल्कुल एक सेम ऑडियो सिग्नल की मैंने कॉपी बनाई। बहुत ध्यान से हेडफोन्स में सुनिएगा, बहुत एडवांस बात करने वाला हूँ मैं। <clears throat> सबसे पहले मैं इसे रिवर्स पोलैरिटी कर रहा हूँ, यानी कि ये जो ऑडियो है बस ऐसे हो गई है, जो उसके क्रेस्ट थे वो ट्रफ बन गए हैं, जो ट्रफ है वो क्रेस्ट बन गए थे। उससे क्या होगा, अब नो सिग्नल, क्योंकि 180 degree out of phase, phase दोनों के एकदम कैंसिल हो गए हैं। ये तो हम चीज समझ आ गई। अब देखिएगा मैं क्या करने वाला हूं। मैं टाइम पे जाता हूं, थोड़ा सा मैं एक मिली सेकेंड तकरीबन मैं यहां लेके आया। साउंड सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, सेम साउंड है, बिल्कुल सेम साउंड है। मैं इसकी रिवर्स पोलैरिटी भी हटा रहा हूं, एकदम सेम कॉपी पेस्ट हो गई है, राइट। जब भी हम बिल्कुल सेम ऑडियो सिग्नल को एक के ऊपर एक रखते हैं, हम जानते हैं 6 डेसिबल वॉल्यूम बढ़ जाता है। हम वॉल्यूम की बात यहां नहीं कर रहे। थोड़ा सा मैंने आगे किया, साउंड में वेरिएशन सुनेगा, एक फेजर टाइप कुछ वीएसटी ऑन हो गया लग रहा है। आप देखते रहिएगा, मैं बीच में अब बोलूंगा नहीं, मैं सिर्फ उसकी टाइम चेंज करता रहूं, आगे पीछे इधर उधर। कभी आपको लगेगा कोई फ्लेंजिंग इफेक्ट हो गया, कभी आपको लगेगा कोई फेजर इफेक्ट हो गया, कभी आपको ऐसे लगेगा कि लव फिल्टर जैसा कोई मैंने प्रीसेट ऑन कर दिया है। देखते रहिएगा। आप देख रहे हैं सेम ऑडियो सिग्नल है, ऊपर नीचे कॉपी पेस्ट, कितनी ज़्यादा वेरिएशन आपको सुनी। कहीं बारिश की साउंड बन गई, कहीं कोई विंड, कोई टनल जैसी साउंड बन गई, कहीं कोई स्टोव चल रहा है उसकी साउंड बन गई। तो जिस तरह की भी मेरे पास ये जब background score, sorry video game की जब बैकग्राउंड स्कोर या साउंड डिज़ाइन की आती है, तो इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा यूज़ होती है साउंड डिज़ाइन में। जो मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, साउंड डिज़ाइन ये नहीं है कि दो चार प्रीसेट और आपने कट ऑफ घुमा दी, आपको बेस पता होना चाहिए। तो ये क्यों हो रहा है?
क्योंकि जो इस ऊपर वाली वेव है एग्जैक्टली उसी की कॉपी पेस्ट मैंने नीचे भी लगाई है, वो भी मेरी वेव है, लेकिन थोड़ा सा आगे पीछे होने पे कुछ कुछ जगह पर एक दूसरे को वो कैंसिल आउट कर देता है, कुछ कुछ जगह पे वो प्लस हो जाता है। तो जहां जहां भी वो एक दूसरे की वेव को कैंसिल करते हैं वो बीच में से निकल जाती है और बची हुई फ्रीक्वेंसीज, बची हुई साउंड हमको सुननी शुरू हो जाती है। इस वजह से ये जो फेजिंग इशू इसी को बोलते हैं। इस वजह से ही हमें मिड साइड प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। ये फेजिंग इशू बहुत क्लीन इसलिए सुन रहा है क्योंकि मैं जानबूझ के सुना रहा हूँ। गाना जब बनता है तो उसके अंदर ड्रम्स होते हैं, वोकल होते हैं, बहुत सारी और चीज़ें होती हैं, तो इस वजह से हमें कोरिलेशन मीटर्स भी देखने पड़ते हैं कि प्लस साइड पे रहे, मोनो कंपैटिबिलिटी, वो सब। हम यहाँ उसकी बात नहीं कर रहे। अब मैं क्या करता हूँ, मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ कि हमने फेज इशू यहाँ पे देख लिया कि किस तरह से थोड़े ही फ़र्क से अलग-अलग तरह के फेज इशू सुनते हैं। पाँच छः तरह की साउंड्स हमने यहाँ सुन ली। अब यहाँ पर देखिएगा बहुत ध्यान से मैं क्या करता हूँ। मैं एक और थ्री एक्स ऑसिलेटर ही ले लेते हैं, बड़ा ही सिंपल सा है। इसके दोनों मैंने बंद किए और सिर्फ एक साइन वेव ले ली और बिल्कुल नीचे चले आते हैं। चलिए यहाँ चले गए, इसको थोड़ी देर के लिए बंद करते हैं। <clears throat> चलिए एट बार्स तक, और यहाँ मैं इसे ऊपर तक स्लाइड ले जाता हूँ, काफ़ी ऊपर तक। ठीक है, राइजर बन गया, बहुत सिंपल, बहुत इजी। यहाँ आए, इसे रखा है यहाँ पे, राइट क्लिक कंसोलिडेट कर लेते हैं। अब मैं इसे कंसोलिडेट क्यों कर रहा हूँ? सो that आपको वो आसानी से समझ आ जाएगा जो मैं बताना चाहता हूँ। जूम करते हैं बहुत अच्छे तरह से। अब ये इतना ज़्यादा जूम कैसे हो पा रहा है, मैंने सेटिंग्स में जो कर दिया था। अब मैंने इसी के नीचे एक और कॉपी रखी, ठीक है। जब सेम कॉपी रख देंगे हम तो सिर्फ वॉल्यूम बढ़ता है छह डेसिबल, सिर्फ वॉल्यूम बढ़ रहा है। और अगर मैं इसे रिवर्स पोलैरिटी कर दूंगा, ये देखिए एकदम उल्टा हो गया। आप ध्यान से देखेंगे वो जहां ऊपर है वहां वो नीचे है, जहां ये है अभी नहीं, सॉरी एक मिनट, एकदम इसे जीरो जीरो कर देते हैं। एक को मेक यूनिक करता हूं मैं, इसकी हटा दी और नीचे वाली, ये देखिए जहां उसकी क्रेस्ट है वहां ट्रफ है, जहां ट्रफ है वहां क्रेस्ट है। क्या होगा, साउंड बंद।
ठीक है, और जैसी रिवर्स हटाई वापस साउंड आ गई। लेकिन मैं यहाँ पर ये नहीं करने वाला, मैं आपको क्या दिखाने वाला हूँ, इनसाइट प्रो हम वापस खोलते हैं, ये इसका ग्राफ बन रहा है। बहुत अच्छी बात। अब मैं इसको थोड़ा सा टाइम चेंज करूंगा, एक दो तीन चार, तकरीबन पाँच छः पाँच, तकरीबन यहाँ देखते हैं करके। आपने साउंड सुनी, tone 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 tone, पहले तो चल रही थी टोन, लेकिन ये कौन इंसान आ गया जो बीच में वॉल्यूम बंद करता जा रहा है, टोन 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 टोन। वो क्या हो रही है, मेरी Comb Filtering। आप ये देख रहे हैं comb, C O M B, कंघी क्यों बोलते हैं, क्योंकि कंघी के दांतों की तरह ये मेरी फाइनल आउटपुट बननी शुरू हो जाती है। आप ये देख रहे हैं। तो यहाँ क्या हो रहा है, जहां भी ये ऊपर है वहां पे तो समिंग हो रही है दोनों ही सिग्नल्स की, जहां ये है यहां पे मेरे फेज कैंसिल हो जाता है, जो निचला पॉइंट है, ये देखिएगा। और अलग-अलग जगह पर होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं बिना देखे कहीं भी लगा दूं, शुरू से चलते हैं, हर बार अलग टाइमिंग के ऊपर Comb Filtering होगी, क्योंकि जब सेम सिग्नल में डिले आ जाए। Comb Filtering कैसे होती है, बिल्कुल दो आइडेंटिकल सिग्नल हमने लिए, लेकिन मिक्स के दौरान थोड़ी सी मैंने डिले कर दी। डिले करने से क्या हुआ, फेज इशू आया, और उस इशू से ही एक पर्टिकुलर सिग्नल के टाइम पे Comb Filtering। आप देख रहे हैं बिल्कुल एंड तक भी अगर आप देखें Comb Filtering चलती रही, वो कंघी के द, जो धंधे हैं वो बनते गए। ये देखिए, ऊपर से गोल नीचे से तीखा, ऊपर से गोल नीचे तीखा, ऊपर गोल नीचे तीखा। आप अभी गूगल पे जाके लिखिए Comb Filtering और इमेजेस पे क्लिक कर दीजिए। सेम इस तरह की हर सॉफ्टवेयर में, studio one, Ableton, Logic Pro, कोई भी, क्योंकि मैंने बताया ये FL studio का लेक्चर नहीं है, सबके अंदर सेम इशू होता है। अब ये इशू क्यों होता है? क्योंकि दो आइडेंटिकल सिग्नल जब डिले होती है दोनों के अंदर टाइम की, तो इस तरह के इश्यूज बनते हैं। तो हम अपनी तरफ से क्या परफेक्ट कर सकते हैं जब मैं एक होम प्रोडक्शन कर रहा हूँ। ऑब्वियसली मुझे मिड साइड प्रोसेसिंग पता होता कि मैं थोड़ी बहुत फेज़ ठीक से कर सकूँ। मैं जब प्रोडक्शन के दौरान ही मुझे अगर इस तरह की चीज़ें सुन रही हैं तो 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 मैं समझ जाऊँ कि मैंने तो ये इफेक्ट बनाया ही नहीं था, मैंने तो कोई एल एफ ओ या ट्रिमोलो लगाया ही नहीं, ये इफेक्ट क्यों बन रहा है, यानी कुछ टाइमिंग का फ़र्क है। चेक किया, सबको सोलो कर करके ऑन किया, सबको इकट्ठा चला के ठीक है ये दो है, आगे पीछे करके उसकी हल्की सी टाइमिंग चेंज करके देख ली। अब टाइमिंग चेंज की तो ऑफ टेम्पो हो गया, तो बहुत ज़्यादा जूम करके स्लाइट आगे पीछे करके देख लिया। जो मैंने आपको फेज़ वाले में भी बताया था कि बेस्ट सॉल्यूशन यही है, फेज़ को ही थोड़ा बहुत आगे पीछे हम कर सकते हैं। तो ये मेरी Comb Filtering इस वजह से होती है। तो इस तरह के जितने भी इश्यूज हैं इससे बचने के लिए परफेक्ट चीज़ क्या है, हमारे रूम अकूस्टिक्स परफेक्ट होने चाहिए, हमारे स्पीकर जो है वो आइसोलेशन स्टैंड्स के ऊपर हवा में या फिर वो चेन के साथ टंगे हों जो हमने देखे हैं। उसके बाद मैं बिल्कुल सेंटर में बैठ के काम कर रहा हूँ, बट इतनी परफेक्शन के साथ तो नहीं कर सकते। तो जितना हम एटलीस्ट कुछ तो हम कर सकें थोड़ा बहुत, कि मैं अपनी तरफ से कोशिश कर सकूँ कि फ्लैट रिस्पॉन्स मुझे चाहिए, फ्लैट रिस्पॉन्स। इसके लिए वो सोनार वर्क्स की वो आ, कि रूम अकूस्टिक को अपने स्पीकर को उस हिसाब से कर लो, वो आती है, इक्विपमेंट आता है। या कितना ही हम और कुछ करते हैं, जी अच्छा हेडफोन ले लूँ, ये वाला इतने बजट में ले लूँ, हम क्यों सारा दिन सोचते हैं सिर्फ एक चीज़ के लिए, फ्लैट रिस्पॉन्स। अगर अंदर पाँच सौ सैंतीस हर्ट्ज़ है तो मुझे पाँच सौ सैंतीस हर्ट्ज़ ही सुनाई दे और कुछ नहीं। लेकिन हमें कुछ और सुन रहा है क्योंकि हर स्पीकर का अपना रिस्पॉन्स है। तो इस वजह से जब आप अपने स्पीकर से अच्छी आउटपुट चाहते हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा, वैसे तो ऑब्वियसली महंगा है ये जो आई, जो स्टैंड मैं यूज़ करता हूँ आइसो अकूस्टिक्स का, और आप मेरी काफ़ी पुरानी स्टोरीज़ या पोस्ट भी देखेंगे, मैं काफ़ी साल से इसे यूज़ कर रहा हूँ। या फिर आप मेरी तरह मेरे स्टूडियो में मैंने जो मेन स्टूडियो के अंदर मैंने इस तरह की फोम लगा रखी है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब ये वाली फोम भी अगर आपको महंगी लगे तो आप किसी सोफे वाली दुकान पे जाके भी कटिंग करवा करके देख सकते हैं। फोम बिल्कुल वही नॉर्मल वाली है जो हमारी गद्दी में ही लगी होती है। जिस दिन मैंने आइसोअकूस्टिक स्टैंड अपने स्पीकर के नीचे रखे थे, बिलीव मी बहुत ही ह्यूज डिफरेंस था। मतलब मेरी लो एंड जो थी, जो मेरी जितनी वाइब्रेशंस मेरे टेबल से आ रही थी वो काफ़ी हद तक कम हो गई थी, और जो एक्स्ट्रा रेजोनेंस मुझे सुनती थी या लोअर एंड में तो मतलब ह्यूज डिफरेंस आ जाता है। और लो एंड ही तो है जो सबसे ज़्यादा एक किसी भी मिक्स के अंदर कचरा करता है, आपकी रिवर्ब और आपकी लो फ्रिक्वेंसीज, ये दो कंट्रोल करनी आपको जिस दिन ज़िंदगी में आ गई, काफ़ी हद तक आपकी जो मिक्सिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मैं अपने स्टूडेंट्स को बताता हूँ कि किसी थिएटर में गए, किसी डिस्कोथेक में गए, दरवाज़ा बंद है, मोटे मोटे दरवाजे, अंदर भी बहुत सारी अकूस्टिक ट्रीटमेंट हो रखी है, फिर भी बुम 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 वो आ रही होती है। और जैसे हम दरवाज़ा खोलते हैं बुम बुम बुम, बंद हो जाता है फिर से, तो सारी फ्रीक्वेंसीज बंद हो जाती हैं, लेकिन वो जो लो फ्रीक्वेंसी है वो फिर भी बाहर आ रही होती है। क्यों? वाइब्रेशंस की वजह से। लो फ्रीक्वेंसी इतनी ज़्यादा वाइब्रेशंस देता है दीवारों पे, आपके आसपास की चीज़ों पे। इस वजह से जब वो दीवारों से टकरा रही है, टेबल से टकरा रही है, छत से टकरा रही है, और आप अपने कमरे के स्वीट स्पॉट में नहीं बैठे हैं, आप कभी इधर मूव कर रहे हैं, कभी इधर मूव कर रहे हैं, तो यही सेम सिग्नल वाली बात, डिले आएगा। मैं अगर इधर बैठा हूँ तो और इस स्पीकर से वहाँ से टकरा के एक मेरे पास आ रही है, और इस स्पीकर से वहाँ दूर ज़्यादा टकरा के फिर ज़्यादा दूर मेरे कान तक आ रही है, और यहाँ जल्दी से आ रही है, तो डिले टाइम सबका अलग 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 हो रहा है ना। तो उस वजह से जिस तरह के इश्यूज आए हम कितने अपने हिसाब से कंट्रोल करें। दूसरा, मैं जिस कमरे में बैठा हूँ उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मैं टाइम बिताऊँ अपने स्पीकर्स के साथ, चाहे मैं कोई मूवी देख रहा हूँ, चाहे मैं कोई वेब सीरीज़ देख रहा हूँ, चाहे मैं वीडियो गेम खेल रहा हूँ, चाहे मैं यूट्यूब देख रहा हूँ, मैं कोशिश करूँ उन्हीं हेडफोन्स पे या उन्हीं स्पीकर्स के ऊपर ही मैं लाइफ को भी इंजॉय करूँ जिन पे काम करता हूँ, सो दैट मैं नेचुरली ही उनके हिसाब से अडेप्ट कर लूँ और मेरे ईयर ट्रेनिंग उस हिसाब से हो जाए। तो आई होप आपको समझ आया होगा कि क्यों ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। और स्पीकर्स को डायरेक्ट टेबल पे मत रखिए। अगर आपके कान सेट हो गए हैं वो आ, अच्छी बात है, बट कोशिश कीजिए अपने स्पीकर को अगर आप अच्छा साउंड, अगर आपने कोई basic speakers L P six type के भी कुछ अगर इन्वेस्ट किए हैं, आ, या फिर आप ले लीजिए कोई के आर के फाइव, कुछ भी आपने अभी अभी नया कुछ लिया है, आजकल एल पी सिक्स का ज़्यादा शोर चल रहा है, प्रमोशन बहुत ज़्यादा चल रही है, तो अगर आपने उस तरह के लिया और डायरेक्ट टेबल पे ही रख दिए हैं, नहीं, मैं आपको रेकमेंड करूंगा एटलीस्ट थोड़ा सा बीच के अंदर कुछ आइसोलेशन दीजिए। आप सेम सॉन्ग को सेम शांति में सुनेगा, बिलीव मी ह्यूज डिफरेंस आपको सुनेगा, स्पेशली लो एंड में। YouTube dot com slash dev next level जाइए, सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा दीजिएगा, आप सबके पास नोटिफिकेशन नहीं आ रही। स्टूडियो वन का पूरा म्यूजिक प्रोडक्शन कोर्स तो आ रहा है, एडवांस लेक्चर्स भी आ रहे हैं, और मेरी ई पी आई है पेशेंस, उसके काफ़ी सारे गाने हैं, स्पॉटिफाई पे जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। दूसरा channel dev next level beats, इसे भी सब्सक्राइब कीजिए। आप सब्सक्राइब करेंगे तभी मैं अगली बीट्स डालूंगा। और इंस्टाग्राम हो, चाहे फेसबुक हो, स्पॉटिफाई हो, कहीं भी हो दुनिया में, dev next level सर्च करेंगे तो मैं आपके सामने हाजिर हो जाऊंगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.